कोलकाता के rg kar medical college अस्पताल में बलात्कार बाद हत्या की शिकार 31 वर्षीय डॉक्टर के चार सहकर्मियों का Polygraphy Test होगा। इनके बयान एक दूसरे से मेल नहीं खा रहे हैं, ऐसा सीबीआई कह रही है। इनमें दो प्रथम वर्ष के ही ट्रेनी डॉक्टर्स हैं, एक हाउस सर्जन और एक ट्रेनी है। एक न्यूज चैनल के जांच एजेंसी के सूत्रों का हवाला देते हुए कहा गया कि ऐसा नहीं लगता कि चारों डॉक्टर अपराध में शामिल थे, लेकिन वे ये जांचना चाहते थे कि क्या उन्होंने सबूतों से छेड़छाड़ करने में भूमिका निभाई या वे किसी साजिश का हिस्सा थे। जांचकर्ताओं ने डॉक्टर के साथ यौन उत्पीड़न और हत्या से पहले की रात की घटनाओं के सिलसिले को भी जोड़ा है। कोलकाता पुलिस के घटनाक्रम के अनुसार इसमें से एक डॉक्टर ने अगले दिन सुबह साढ़े नौ बजे सेमिनार हॉल में पीड़िता का शव देखा और अधिकारियों को इसकी जानकारी दी। घटनाक्रम से पता चला है कि सीबीआई द्वारा जांच अपने हाथ में लेने से पहले शहर की पुलिस ने इन चारों डॉक्टर्स से पूछताछ की थी। सीबीआई को तीसरी मंजिल के सेमिनार रूम में इन चार डॉक्टरों में से दो के फिंगरप्रिंट्स मिले थे, जहां शव मिला था। सीसीटीवी कैमरे ने उस रात हाउस सर्जन को पहली मंजिल से तीसरी मंजिल पर जाते कैद किया। हाउस सर्जन ने कहा है कि वे उस रात ढाई बजे तीसरी मंजिल पर गया था। इंटर्न तीसरी मंजिल पर था और उसने उस रात पीड़िता से बात की थी। सूत्रों के अनुसार पीड़िता और दो प्रथम वर्ष के ये ट्रेनी डॉक्टर्स आधी रात को आसपास खाना खाए थे। फिर वे सेमिनार रूम में भी गए और ओलंपिक्स में नीरज चोपड़ा की भाला फेंक स्पर्धा भी देखी। रात करीब दो बजे दोनों सहकर्मी स्लीपिंग रूम में चले गए, जहां ड्यूटी पर मौजूद डॉक्टर्स आराम कर रहे थे। पीड़िता सेमिनार रूम में ही रुकी रही। इंटर्न ने कहा कि वो इंटर्न रूम में थी। ये दोनों कमरे सेमिनार हॉल, स्लीप और इंटर्न रूम तीसरी मंजिल पर एक दूसरे के करीब स्थित है। सुबह करीब साढ़े नौ बजे पोस्ट ग्रेजुएट ट्रेनी डॉक्टरों में से एक, जिसके साथ पीड़िता ने पिछली रात खाना खाया था, वार्ड राउंड शुरू होने से पहले उसे देखने गया। कोलकाता पुलिस की टाइमलाइन के अनुसार उसने शत विशत अवस्था में देखा। फिर उसने अपने सहकर्मियों और वरिष्ठ डॉक्टरों को सूचित किया, जिन्होंने अस्पताल के अधिकारियों को सतर्क किया। सीबीआई को चार डॉक्टरों और rg kar medical college और अस्पताल के पूर्व प्रिंसिपल संदीप घोष पर Polygraphy Test की अनुमति मिल गई। घोष पर मामले को संभालने के लिए आलोचना भी की गई। कल एक विशेष अदालत ने इसके लिए हरी झंडी दे दी है। झूठ पकड़ने वाले इस टेस्ट को केवल अदालत की अनुमति और संदिग्ध की सहमति के बाद ही किया जा सकता है। खैर, इस खबर में बस इतना ही। देश दुनिया की अन्य खबरों के लिए भी जुड़े रहिए jansatta के साथ। शुक्रिया।